गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। सो, आज हम पटवारी jkssb का जो एग्ज़ाम है उसका उर्दू का एक और इम्पोर्टेंट लेटर आपके साथ मैं डिस्कस करने वाला हूँ। पिछली वीडियो में मैंने आपको फॉर्मेट बताया था कि किस तरह से आपने जो एप्लीकेशन है, लेटर है, वो कैसे लिखनी है। तो बता एक बार फिर से मैं बता दूं, कुछ बच्चों को उसको उसमें कन्फ्यूज़न हो रही थी। तो आपने यहाँ से शुरू करनी है लेटर, ठीक है। राइट हैंड साइड से आपने लिखना है। और कुछ बच्चे कह रहे थे एड्रेस कहाँ पे लिखना है, तो यहाँ पे आप सिंपल ये एड्रेस लिखा हुआ है ना, बस इतना ही लिखो आप, ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है। उसके नीचे आपने डेट लिखनी है, ठीक है। फिर यहाँ पे, और ये लेटर में सब्जेक्ट नहीं लिखा है, ठीक है, तो यहाँ पे आप सब्जेक्ट लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये लेटर किसके चीज़ के लिए है, ठीक है। तो जैसे ये लेटर है, इसमें क्या है कि एक दोस्त अपने दूसरे दोस्त को उसकी कामयाबी पे क्या दे रहा है, मुबारक दे रहा है। तो आप यहाँ पे सब्जेक्ट में लिख सकते हैं कि मुबारक कामयाबी पे लेटर जो हम लिख रहे हैं वो क्या है, अपने दोस्त को मुबारकबाद देने के लिए। ऐसे आप सब्जेक्ट में लिख सकते हैं। उसके बाद कुछ बच्चों ने पूछा था कि हमने जब ये हमने हेड लिखना है, हेडर लिखना है, तो ये लिखा, उसके बाद हमने जो नीचे स्टार्ट करना है पैराग्राफ कहाँ से शुरू करना है। आप बिल्कुल इसी सीधी लाइन से स्टार्ट करें। ऐसे स्टार्ट करके आप पूरा जो पैराग्राफ है एक ही लाइन में लिख सकते हैं। जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पे ये थोड़ा सा आगे है, तो आपको आगे लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा लिख सकते हैं, ठीक है। सीधा एक ही लाइन में आपने शुरू करना है। जैसे नेक्स्ट पैराग्राफ है वो भी आप इधर से शुरू करेंगे, ठीक है। अब मैं आपके साथ ये जो पैरा एप्लीकेशन लेटर है, ठीक है, ये मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ, पढ़ता हूँ कि क्या क्या इसमें चीज़ लिखी है और आपने भी इसी तरह से लिखना है, ठीक है। अगर कुछ मिस्टेक हो जाए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया मैंने उर्दू जो है छः सात आठ महीने में सीखा था, तो इतना मैं इसमें प्रो नहीं हूँ, ठीक। तो ये जो आज की लेटर है ये क्या है, आपका दोस्त बारहवीं के इम्तिहान में कामयाब हुआ है, इसे मुबारकबाद मुबारकबाद बादी का ख़त लिखें, ठीक है। तो हमने उसको उसकी सक्सेस पे क्या करना है, कॉन्ग्रेचुलेशन करना है। तो सबसे पहले आपने ऊपर एड्रेस लिखना है, तो हमने एड्रेस लिख दिया बठिंडी jammu, इतना ही लिखो, ज़रूरा हाउस नंबर वगैरह लिखने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपने क्या नेक्स्ट क्या लिखना है, तारीख लिखनी है। आप उर्दू में भी लिख सकते हो और जो पीछे मैंने बताया था नंबर में भी आप लिख सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमने उर्दू में इसमें क्या लिखी हुई है, तारीख लिखी गई है। फिर आपने यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे तो सब्जेक्ट लिखना है वो मैंने बताया। फिर यहाँ पे आपने लिखना है मेरे प्यारे दोस्त अकरम। उसके बाद आपने उसको नमस्ते करना है, अस्सलाम वालेकुम करना है, जो करना है तो आप वो यहाँ पे लिखेंगे अस्सलाम वालेकुम, ठीक है। उसके बाद अब आप दोस्त को ख़त लिख रहे हो, जैसे मैंने पीछे लेटर में भी बताया था, तो आपने पहले उसको अपने बारे में बताना है कि मैं कैसा हूँ। तो यहाँ से हम करते हैं शुरू। अकरम जी, मैं अल्लाह के फ़ज़ल व करम से बिल्कुल खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप भी अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे। ठीक है, तो ये आपका सबसे पहली जो है लाइन आ जाएगी। आपने हाल चाल तो पूछना ही है और अपना भी बताना है कि मैं कैसा हूँ। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्या है, मेरे दोस्त कल शाम को छः बजे छः बजे बारहवीं का बारहवीं क्लास का नतीजा निकला। इंटरनेट पर आपका रोल नंबर देखा, देखकर दिल में बहुत ना सॉरी नहायत है, नॉट बहुत, नहायत ही खुशी हुई कि आप बहुत ही अच्छे नंबर नंबरात लेकर पास हो हो गए हैं। आपकी कामयाबी की खबर सुनकर मेरे घर वाले भी बहुत खुश हुए और आपको मुबारकबाद कह रहे हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ मैंने सही पढ़ा हो, है ना, है ना बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ हमने शुरू करना है। मेरे दोस्त, आपकी कामयाबी मेरे लिए भी कामयाबी है। आप इतने अच्छे नंबर लेकर पास हुए हो कि मैं आपको मुबारकबाद दिए बिना नहीं रह सकता हूँ। मेरे दोस्त, मेरे तरफ से आपको आपको इस कामयाबी पर बहुत बहुत मुबारकबाद और आपके बाकी कामयाब बाकी ये एक्चुअली मैंने मैंने भी यही लेटर प्रैक्टिस करी थी, तो अभी थोड़ा सा इसमें क्या है पेन से किया गया। ठीक है, मुबारकबाद होने वाले दोस्तों को भी मुबारकबाद। अकरम जी आगे, एक सेकेंड, अच्छा आगे क्या लिखा है, कहाँ गया, यहाँ यहाँ पे है। अकरम जी आगे दाखिले का क्या सोच आ, दाखिले का सोचने सोचे किस किसी अच्छे, ये आप मुझे बताइए ये क्या लिखा है, किसी अच्छे कॉलेज का इंतखाब करें ताकि आप इतनी आप इतनी अच्छी तालीम को अच्छी तरह से जारी रख सकें। ठीक है। मेरे दोस्त मेरे दोस्त तालीम एक ऐसा जेवर, जेवर ही है ना, ऐसा, हाँ ठीक है, जेवर जो कोई चुरा नहीं सकता है, इसलिए जितनी भी हो सके इंसान को तालीम से वा वास्ता रहना चाहिए। मेरी तरफ से आपको और आपके वालिदैन को दोबारा मुबारकबाद। मेरे दोस्त मेरे दोस्त वालिदैन को मेरी तरफ से मेरी तरफ से सलाम अर्ज़ कर कर दें। मुझे मुझे आपका ख़त का इंतज़ार रहेगा। वसलाम। ठीक है, आपका दोस्त। ठीक है, तो ये यहाँ पे नाम लिखा है, जैसे अब यहाँ पे लिखा ना आपका दोस्त, तो बच्चों आप यहाँ पे भी लिख सकते हो आपका दोस्त। ठीक है, तो आप यहाँ पे भी लिख सकते हो। और यहाँ पे अपना अगर नाम लिखना है आप नाम लिख सकते हो, नहीं तो हम मोस्टली वो एक लिखते हैं अलिफ बे पे लिख सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से आपने बस इतनी सी ही आपने जो लेटर होगी, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेटर है, ये भी एग्ज़ाम में आ चुकी है। ठीक है, सक्सेस के ऊपर अपने दोस्त को क्या एक ख़त लिखें, तो ये इम्पोर्टेंट लेटर है। तो ये लेटर भी आपको जो है एग्ज़ाम में आ सकती है। जो पटवारी का भी उर्दू पेपर होने वाला है, नायब तहसीलदार में भी आपको उर्दू होने के चांसेस है। और एक और चीज़, आपको ये जो मटेरियल है पी डी एफ जो है ना, आप टेलीग्राम टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लें, और उसके बाद हमारी जो nucleus of knowledge academy app है गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, और आपको वहाँ पे इसका जो बाकी पी डी एफ्स हैं, जितने भी लेटर्स आए थी दस पंद्रह लेटर्स होंगे और एसेस भी होंगे। ठीक है, तो वो आप वहाँ से डाउनलोड कर लें, तो वहाँ से आपको उसका पी डी एफ भी मिल जाएगा, और प्रिंट आउट लेके आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस करें। और कुछ ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस ये सिंपल लिखनी है। ठीक है, क्योंकि पेपर सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर है। मैंने ये पेपर क्वालिफाई कर लिए तो, तो आपने तो उर्दू पढ़ी होगी, तो आपके लिए तो बहुत ही ईजी रहेगा, बस प्रैक्टिस करनी है और टाइम को आपने देखना है। ठीक है, तो अगर और कोई आपको क्वेरी है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में करिएगा। हाँ, बहुत बच्चे पूछ रहे थे कि थर्टी फर्स्ट मार्च को सिर्फ उर्दू का पेपर है। हाँ, सिर्फ उर्दू का पेपर है। जो बच्चे उर्दू क्वालिफाई करेंगे उसके बाद जो नेक्स्ट पेपर है इसका, उसमें वो बैठेंगे। ठीक है, तो अगर और भी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।